बाथरूम में की जाने वाली 5 गलतियां जो आपको बार बार बीमार करती हैं। हमारे पास लोग आते हैं, उनको कई बार दवाइयां असर नहीं कर रही होती है, बार बार बुखार आ रहा होता है, इन्फेक्शन जैसी प्रॉब्लम बार बार होने लगती है। फीमेल आती है, गाइनीज के पास जाती है कि उनको क्या यूटीआई की प्रॉब्लम बार बार हो रही है, कभी पीसीओडी हो रहा है। ये सब क्यों हो रहा है? आपके बाथरूम में आज ऐसी 5 गलतियां कर रहे हो जिसकी वजह से दिक्कत आ रही है। लोगों के बाल झड़ने लगते हैं, मसूड़ों में इन्फेक्शन हो जाता है, ओरल इन्फेक्शन होने लगते हैं, माउथ अल्सर तक होने लगता है। इसका सबसे बड़ा रीजन ये है जो बास्केट, ये बास्केट आप देख रहे हो, इसमें कई सारी चीजें एक साथ रखी हुई हैं। इसमें क्या क्या रखा हुआ है, ये ब्रश रखा हुआ है, टूथपेस्ट रखा हुआ है, ये कंघे रखे हुए हैं। अब ये क्या कर रहे हैं, आप देखा कि ये एक दूसरे से इस तरीके से सटे हुए हैं। ये क्या प्रॉब्लम है कि ये आपने देखो, ये इस तरीके के जो ब्रश है ये क्या खराब हो गया, इसमें कई सारे बैक्टीरिया पनप रहे हैं और ये दूसरे जो नए हैं जो हेल्दी हैं उनको भी खराब कर रहे हैं। तो जब भी आप वॉशरूम में इस तरीके से ब्रश रखें तो ये ब्रश को पहले तो सूखा करके रखें या गर्म पानी से, गुनगुने पानी से धोने के बाद रखें। इनके ब्रश के और कंघों के क्या है कि एक कवर आते हैं, तो उसमें कवर करके आप रखो। और मैं तो यही सजेस्ट करूंगा कि आप बाथरूम से बाहर ही रखो, अपने किसी दूसरे स्पेस पे रखो। इसी तरीके से ये जो कंघे हैं, ये कंघे एक दूसरे से क्या करते हैं, बालों के इन्फेक्शन एक दूसरे को देते हैं। जैसे कहीं आप बाहर गए हो, किसी होटल में आप नहाए, वहां पे पानी में इन्फेक्शन था, आपके साथ आ गया, लेकिन वो आपके घर वालों को नहीं लगा, आपने आके अपना कंघा इस तरीके से रखा तो पूरे घर में आपने बीमारी बांट दी। एक साथ सबके बाल झड़ने लगेंगे, एक साथ सबको लीके हैं, जुए हैं, बालों की जो प्रॉब्लम्स है ना एक दूसरे का शेयर होने लगेंगी। तो ये हम जानते ही आजकल बैक्टीरिया वायरस का कितना इन्फेक्शन फैलने का सबको पता है कि ये हो रहा है। सेम चीज रेजर के साथ भी है। ये रेजर इस तरीके से आपने कवर में करके रखना है, अगर आपने ये नहीं रखा तो ये भी बैक्टीरिया को कनेक्ट करेगा। कई आदमी बताते हैं कि जैसे ही सेविंग करते हैं उनके जलन होने लगती है, छोटे छोटे दाने लगने लगते हैं। तो उसके लिए आप एक तो एलोवेरा से सेविंग करें, दूसरा इस तरीके से कवर करके रखें और बाथरूम में तो ना रखें, अपना एक पर्सनल सेविंग किट बनाएं, उसमें सारी चीज़ों को साफ करके प्रॉपर गुनगुने पानी से धो के उसमें अच्छे से रखें। तो ये जो है ये गलती है, ये बैक्टीरिया सारे कनेक्ट करते हैं। इस तरह से माउथ अल्सर है, पेट की बीमारी है, कॉन्स्टिपेशन है, बार बार बीमार करने वाली बीमारियां आती हैं जो हम लोग अक्सर बाथरूम में करते हैं। और ये अगर हम गलतियां अपनी सुधार लेते हैं, ये 5 से 7 गलतियां, तो आपको बहुत सारी बीमारियों से बचाव मिलेगा। दूसरा क्या है, ये पॉट आप देख सकते हो कि जब भी अब आदमी लोग क्या करते हैं, बाथरूम में आए खड़े होकर टॉयलेट करने लगते हैं, वो इस जो एरिया ये दिया है इसको भी नहीं हटाते। इसकी वजह से क्या होता है कि यहाँ पे यूरिन के इन्फेक्शन रह जाते हैं। दूसरा बंदा चाहे वो मेल हो या फीमेल हो, जब बैठ के इस पे पॉटी करेगा या कुछ करेगा तो उसकी वजह से आपका जो इन्फेक्शन है, अगर आपको यूटीआई हो रखा था या आपको यूरिन में कोई, क्योंकि हम जानते हैं कि यूरिन में क्या है कि बॉडी अपने बैक्टीरिया सारी चीज़ों को बाहर करती है, तो इसको क्या करना है, इसको सबसे पहले उठाना है, उसके बाद बैठना है। दूसरा क्या लोग क्या करते हैं कि इसको उठाते तो है नहीं है, साथ के साथ बैठ के टॉयलेट जब पास करते हैं तो बहुत सारी गलतियां करते हैं, वो हम आपको बताते हैं।
जैसे अब कोई आया, आप स्टूल पास करने के लिए बैठे हो और लोग क्या करते हैं, इस तरीके से मोबाइल चलाने लगते हैं। तो ये मोबाइल चलाना भी बैक्टीरिया का कारण है। इससे दूसरे नुकसान क्या होंगे, एक तो आपका बॉडी जो है स्टूल पास सही से नहीं करेगी, उससे आपको पाइल्स है, हेमोराइड है, तमाम दूसरी ऐसी दिक्कत हो जाएंगी, IBS, constipation हो जाएगा। अब इसके लिए आपने क्या करना है, जब भी आप टॉयलेट पास करो, एक तो मोबाइल नहीं रखना है, दूसरा इस तरीके का स्टूल रखना है। इससे क्या होगा, आपका एक सही एंगल क्रिएट होगा, आपका स्टूल अच्छे से पास होगा, आपको पॉटी करने में आसानी रहेगी और आपको कॉन्स्टिपेशन जैसी दिक्कत नहीं होगी। और जो मोबाइल है, मोबाइल भी बैक्टीरिया कैरी करने का बहुत बड़ा कारण है। ये कई सारी रिसर्च में आ गया है कि आपके मोबाइल में तमाम ऐसे बैक्टीरिया है। तो क्या करते हैं, टॉयलेट के जो बैक्टीरिया हैं, ये जो टॉयलेट है इसमें जो बैक्टीरिया है वो पूरे बाथरूम में फैल जाते हैं, तो वो आपके मोबाइल के साथ आपकी दूसरी चीज़ों पर भी आते हैं। ऐसे ही आदमी लोग दूसरी क्या गलती करते हैं, इस तरीके से जो देखिए ये अंडर गारमेंट्स यहाँ पे बाथरूम में टांग दिया है। अब ये क्या कर रहा है, ये भी सेम चीज़, इस बाथरूम में जो फैल गए बैक्टीरिया जो इस टॉयलेट चीज़ से फैल रहे हैं वो इधर भी आ गए। अब यही बैक्टीरिया आप जब इसको पहन लोगे तो आपके जो रैशेज होने लगेंगे, खुजली होने लगेगी, छोटी छोटी फुंसियाँ हो जाती हैं मेल के प्राइवेट पार्ट के आसपास, और उसके लिए बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं। गर्मी या बदलते मौसम में, बरसात के मौसम में तो ये दिक्कत सबसे ज़्यादा झेलनी पड़ती है कि इन सब छोटी छोटी गलतियों से ऐसे वायरस और बैक्टीरिया की वजह से बहुत सारे इन्फेक्शन और दूसरी परेशानी आती है जिनका कारण हमें नहीं पता। हम क्या सोचते हैं कि हम घर की साफ सफाई अच्छे से रख रहे हैं, हम अच्छा खा रहे हैं, अच्छा पहन रहे हैं, हाइजीन का ख्याल रख रहे हैं, लेकिन बाथरूम की ये गलतियों का हम ध्यान नहीं रखते। अब ये देखिए यहाँ पे क्या है कि ये कपड़े धोने के लिए भिगोए हुए हैं। ये एक और बड़ी गलती है कि जब आपने इसी बाथरूम में, जहाँ बार बार मैं बोल रहा हूँ कि बैक्टीरिया फैल रहा है, वायरसेज है, तो आप इस तरीके से भिगो के यहाँ ना रखें, इसको भी एक ओपन स्पेस में आप कपड़े धोने के लिए करें। आजकल फ्लैट्स में ऐसे तमाम सिस्टम बना दिए, बालकनी होती है, यहाँ पे आप ओपन स्पेस में अपने कपड़ों को धोने के लिए रख सकते हैं, या इसको बहुत देर तक भिगो के ना रखें, सीधे बाहर भिगोएं और उसके बाद जैसे ही आपको धोना है वह धोने के लिए रखें। इसी तरीके से नहाने से पहले ये जो तौलिया है, तौलिया के बारे में भी ध्यान रखना है कि 3 तरीके की अलग अलग टावल यूज करनी है, बालों के लिए अलग, मुंह के लिए अलग और शरीर के लिए अलग। इससे क्या होगा कि आपको जो दूसरे इन्फेक्शन है वो पूरी बॉडी में नहीं फैलेंगे। और आप नहाने से पहले मैं बता रहा हूँ कि इस तरीके से तौलिया को लेना है और अगर आप अच्छे से रगड़ते हो पूरी बॉडी पे तो ये क्या होगा, आपका सूखा घर्षण हो रहा है। नेचुरोपैथी में इसे सूखा घर्षण बोलते हैं। इससे क्या होता है, बॉडी का ब्लड सर्कुलेशन बहुत अच्छे से पूरी बॉडी में हो जाता है। तो उसके बाद जब आप नहाते हो तो आपको बहुत ज़्यादा रिलैक्सेशन मिलेगा, आपकी बीमारियाँ दूर होने लगेंगी। तो इस तरीके से अगर आप ये 5 गलतियाँ अपने वॉशरूम में नहीं दोहराएंगे, टॉयलेट को क्लीन रखेंगे, बैठ के टॉयलेट करेंगे, अगर आपने यूरिन भी पास करना है, मेल के लिए स्पेशली मैं कह रहा हूँ, अगर आप बैठ के करोगे तो आपको बहुत सारे फायदे होंगे। मेल और फीमेल दोनों को ये बात ध्यान रखनी है कि मोबाइल चलाते हुए आपने स्टूल या टॉयलेट पास नहीं करना है। इन सब गलतियों का ध्यान रखेंगे तो आप बार बार बीमार पड़ने से बचेंगे। मेरा नाम मयंक पोरवाल है, मुझसे मिलने के लिए आप karnal plus से संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।